अगर आपने क्लास 11th में आर्ट्स स्ट्रीम ली थी और क्लास 12 पास करने के बाद आप सोच रहे BA करने को, लेकिन आपके मन में एक सवाल आ रहा है कि BA में तो इतने सारे subject हैं, बेस्ट subject कौन सा है, सबसे अच्छा subject कौन सा होगा जिससे कि आपका फ्यूचर बेटर हो सकता है, जिसका फ़ायदा आपको ज़्यादा मिल सकता है। तो मेरे दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको BA के जो बेस्ट subject combination है उसके बारे में आपको बताऊंगा। आपको बताऊंगा कि कौन कौन से subject अच्छे हो सकते हैं, किस पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छे हो सकते हैं और आपके लिए वो अच्छा रहेगा या फिर नहीं रहेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए, वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद आपको डिसीजन लेने में बहुत आसानी हो सकती है। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं ayush arena यूट्यूब चैनल। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता ही है कि BA एक यूजी course है, एक डिग्री कोर्स है जो कि 3 साल का होता है। BA में जो पहला साल होता है और जो दूसरा साल होता है, इसमें आपको 3-3 subject पढ़ने पड़ते हैं। लेकिन BA का जो लास्ट ईयर होता है यानी कि जो थर्ड ईयर होता है, इसमें आपको 3 के जगह सिर्फ 2 subject पढ़ने होते हैं। कहने का मतलब है कि आपको एक subject को लीव करना होता है। जो भी आपका subject है उसमें से आप किसी को लीव कर सकते हैं, लेकिन 2 subject आपको फाइनल ईयर में पढ़ने होंगे। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं BA के बेस्ट subject combination के बारे में। हम लोग अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे कि अगर किसी को बैंक में जॉब करनी है तो उसके लिए कौन सा subject बेस्ट हो सकता है, अगर किसी को IAS IPS बनना है तो उसके लिए कौन सा subject बेस्ट हो सकता है, अगर किसी को सिर्फ BA पास करना है, उसको बस एक डिग्री चाहिए तो उसके लिए कौन सा बेस्ट subject हो सकता है। तो कहने का मतलब है कि अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से हम लोग ये जानेंगे। तो देखिए, BA में तो ऐसे कहने को 20 से ज़्यादा subject होते हैं, लेकिन 10-12 ही ऐसे subject होते हैं जो कि ज़्यादातर BA करने वाले स्टूडेंट लेते हैं और उन्हीं subject का ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो देखिए, सबसे पहले जो subject होते हैं, हिंदी होती है, इंग्लिश होती है, हिस्ट्री होती है, philosophy, political science, psychology, physical education, public administration, Sanskrit, journalism and mass communication, sociology, home science, geography और इकोनॉमिक्स। ये 12, 13, 14 जो भी subject है, इतने सारे जो मेन मेन subject होते हैं, इसके अलावा और कुछ हो सकते हैं। लेकिन अब बात आती है बेस्ट subject combination की कि बेस्ट subject combination क्या हो सकता है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं गवर्नमेंट जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आपको BA करने के बाद तुरंत जॉब चाहिए, आप चाहते हो BA करने के बाद आपकी जल्दी से जल्दी जॉब लग जाए, तो आपके लिए कौन सा subject बेस्ट हो सकता है। क्योंकि दोस्तों, आपको तो पता ही है कि आप कोई भी गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी अप्लाई करते हो, जब उसका एग्जाम होता है तो एग्जाम पेपर में 4 मेन सेक्शन होते हैं। आपको इंग्लिश से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, मैथमेटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, उसके अलावा दोस्तों करेंट अफेयर्स और रीजनिंग। तो उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करेंगे। तो देखिए, अगर आपको बैंकिंग सेक्टर में जॉब करना है तो उसके लिए जो बेस्ट subject combination हो सकता है दोस्तों, वो हो सकता है इंग्लिश आप में होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों, आप कोई भी एग्जाम देने जाओ उसमें इंग्लिश का सेक्शन जरूर होता है। और बहुत सारे स्टूडेंट के साथ ऐसा होता है कि उनकी इंग्लिश थोड़ी सी वीक होने के कारण उनके थोड़े से मार्क्स कम रह जाते हैं और उनका सिलेक्शन रुक जाता है। तो अगर आपका इंग्लिश में इंटरेस्ट है तो आपको इंग्लिश जरूर लेनी चाहिए।
उसके साथ दोस्तों अगर आप इकोनॉमिक्स subject ले सकते हो तो ये भी एक बहुत अच्छा subject है। इकोनॉमिक्स में आप जाके बहुत अच्छा कर सकते हो आगे फ्यूचर में, अगर आपका इसमें इंटरेस्ट है तो ये भी subject आपके लिए अच्छा हो सकता है। उसके अलावा दोस्तों आप ले सकते हो जियोग्राफी ले सकते हो या फिर हिस्ट्री ले सकते हो। इन दोनों subject में से लेके आप एक बेस्ट subject combination बना सकते हो। देखो मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूं कि मैं जो subject आपको बता रहा हूँ ज़रूरी नहीं कि आप यही subject लो। अगर आपका इन सब subject में इंटरेस्ट नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं आपको ये subject लेने का। ऐसा नहीं कि मैं बोल दिया कि ले लीजिए लेकिन आप इंटरेस्ट नहीं है तो आप अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाओगे, तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपको इंग्लिश की जगह हिंदी लेना है, आप उसमें ज़्यादा कंफर्टेबल हो तो आप हिंदी लीजिए, आप हिंदी subject लीजिए, आप ग्रेजुएशन कर लीजिए, उसके बाद आप बीएड कर लेंगे, उसके बाद आप टीचर बन सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर आपको सिविल सर्विसेज के लिए जाना है, यूपीएससी की तैयारी करनी है, तो उसमें दोस्तों आपका जो एक subject हो सकता है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, एक बहुत अच्छा subject होता है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, इसको हिंदी में लोक प्रशासन कहते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आपका हिस्ट्री बहुत ज़्यादा इसमें यूजफुल हो सकता है। जी हाँ, आप हिस्ट्री subject ले लिए, उसके बाद आप इकोनॉमिक्स या फिर जियोग्राफी, इन दोनों में से कोई एक ले सकते हैं। उसके अलावा अगर आप गर्ल्स हैं तो दोस्तों आपके लिए होम साइंस बहुत अच्छा subject हो सकता है। आप अपनी जो भी subject combination में ना उसमें आप एक subject होम साइंस रख सकते हैं। उसके अलावा आप ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि मतलब कि जॉब वगैरह जिनको नहीं करनी, जिनको बस सिंपल सा है कि हाँ मेरी डिग्री कंप्लीट हो जाए, तो ऐसे में दोस्तों आप सोशियोलॉजी subject ले सकते हैं। इसमें आपको बहुत ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप मतलब कुछ टाइम ही पढ़ के आप इसमें पास हो सकते हो। आप एक सोशियोलॉजी ले लीजिए, उसके अलावा आप हिंदी ले सकते हैं। उसके अलावा आप चाहे तो फिजिकल एजुकेशन या फिर हिस्ट्री में से या फिर साइकोलॉजी में से जो भी आपका इंटरेस्ट है आप उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि BA में बहुत अच्छे अच्छे subject हो सकते हैं और आप ग्रेजुएशन करने के बाद जब आप पोस्ट ग्रेजुएशन करोगे तो आप किसी एक पर्टिकुलर subject को लेके आगे बहुत अच्छा अपना करियर बना सकते हो। इसके अलावा और भी बहुत सारे subject है, जैसे कि अगर किसी को हिंदी का टीचर बनना है तो ऑब्वियस सी बात है वो हिंदी लेगा। अगर किसी को साइकोलॉजी में इंटरेस्ट है तो उन्हें साइकोलॉजी लेना चाहिए। अगर किसी को मास कम्युनिकेशन मीडिया में अपना करियर बनाना है तो उनके लिए दोस्तों जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन का कोर्स है। उसके अलावा होम साइंस एक बहुत अच्छा ऑप्शन है जिसमें आप आगे जाके टीचिंग लाइन में अपना करियर बना सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि जॉब ऑप्शन बहुत सारे हैं, आपको डिसाइड करने कि आपको फ्यूचर में क्या लेना है उसके अकॉर्डिंग आप subject चुनिएगा। तो दोस्तों यही बातें थी, मुझे उम्मीद है कि अब आपको आइडिया लग गया होगा कि आपको कौन सा subject लेना चाहिए, कौन सा subject आपके लिए ज़्यादा बेटर हो सकता है। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए और कमेंट बताइए कि आप कौन सा subject लोगे, आपका फेवरेट subject कौन सा, ये चीज़ कमेंट में करके जरूर बताइए। और मैंने BA के ऊपर 2-3 वीडियो बनाई जिसमें मैंने आपको BA के फीस वगैरह बताया, तो वीडियोज़ का लिंक दे दूंगा आई बटन में, डिस्क्रिप्शन में, आप वो एक बार ज़रूर देखिएगा। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।